हेलो यारो तो स्वागत आपका मेरी एक और नई वीडियो में तो आज हम आपकी पुरानी आदित ताजा करने वाले हैं क्योंकि आज हम दिखाने वाले हैं सभी कार्टूनों के फर्स्ट एपिसोड मिकी माउस तो यारो इसके फर्स्ट एपिसोड को 8 नवंबर 1928 को रिलीस किया गया था जिसका नाम था स्टीम बोट विली दोस्तो इस एपिसोड में हमें मिकी एक स्टीम बोट पर काम करता हुआ दिखाया जाता है जिसका कैप्टन बहुत खडूस होता है सफर के दुरान मिकी अपनी बोट में एक गाए को डालता है पर वो मिनी को वही छोड़ जाता है जिसके पास मुजिकल इंस्टूमेंट के कुछ नोट्स होते हैं जैसे तैसे करके वो मिनी को बोट पर लाता है पर एफ लीस्ट उसके नोट बकृ चड़ जाती है फिर वो मज़िदार पार्ट आता है जिसमें बकरी के मुझसे अधी वजीब धुने निकलने लगती हैं मीकी को मस्ती करता देख उसका कैप्टन गुसा हो जाता है और उसे आलू छीनले का काम दे देता है और यहीं पे ये पार्ट एंड हो जाता है बैन 10 दोस्तो इस एपिसोड में दो एलियन शिप आपस में ओमनी ट्रेक्स से ले लड़ रहे होते हैं जो बड़ा वाला एलियन शिप होता है वो होता है विल्याक्स का यहां पे एक लड़का दिखाये जाता है बैन जो मेरी तरह सबकी मदद करना चाता है पर वो विचारा कर नहीं पाता है और यहीं पे उसकी एंट्री होती है उनके ग्रैंट पा मैक्स की जो गर्मियों की चुट्टी में बैन और गुएंग को जंगल घुमाने ले जाते है यहां जंगल में एक मिट्रॉइट गिरता है जिसमें वही ओम्नी ट्रिक्स होता है और खुशी की बात तो यह है कि वो बैन को मिल जाता है और विल्गैस काउंटर एटेक से जख्मिवा होता है तो वो रोबोट्स को धर्ती पर भेजता है ओम्नी ट्रिक्स लाने के लिए पर हमारे बैन के पास भी 10 एलियन्स की पावर्ती और वो इजली इन सब को मार देता है और यहीं पर स्टोरी को उमलोग दी अइन करते हैं दोस्तो इस एपिसोड में हमारे टॉम भाईया जैरी वही को परिशान करने की कोई कसर नहीं रखते हैं पर हमारे जैरी वही भी मजे लेने में कुछ कम नहीं है यारो पर टॉम कहां सिदरने वाला था तो वो जैरी को फिर से परिशान करने लगता है फिर हमारा जैरी भी कुछ कम नहीं है तो वो टॉम को परिशान करने के लिए सारी प्लेटे किरा देता है फिर हमारा जेरी टॉम के बम पे ऐसी लात मारता है ऐसी लात मारता है कि किसी ने सोची ना होगी फिर टॉम के हाँ से सारी प्लेटे छूड जाती है और उसके तूटने के बाद फिर उसकी मालकीन टॉम को घर से बाहर निकाल देती है और ये एपिसोड यहीं पे खतम होता है Mr. Bean यारो ये काल्टून तो आप लोगों को यादी होगा जो बिना कुछ बोले बस अपने expression से हम लोग को हसाता रहता था दोस्तो अगर बात करें Mr. Bean के फस्ट एपिसोड की तो उसका नाम था इन दा वाइल्ड यारो इस एपिसोड में दिखाया जाता है कि Mr. Bean हमारी तरह अराम से लेट कर मज़े से ब्रेड टोस्ट खारा होता है तो हमारे Mr. Bean की नजर वाइल लाइफ फोटोग्रेफिर पर पड़ती है Mr. Bean निकालते हैं अपना कैमरा और निकल पड़ते हैं खुदी जानवरों की कोज पर यारो मुझे तो सब्सक्राइब मज़िदार सीन ये वाला लगता है और फिर Mr. Bean रुकने के लिए रात में यहाँ पर टेंट लगाते हैं और अगले दिनी Mr. Bean अपने घर चला जाता है आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइफ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में